नमस्कार दोस्तों, Pranav's Mom में आप सभी का स्वागत है। अगर आप भी बोर हो चुके हैं हर बार व्रत में खिचड़ी खाकर, तो इस बार बनाइए sama ke chawal ka dhokla, जो कि बहुत ही इजी एंड क्विक रेसिपी है, जो फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। समा के चावल को mordhan, samak, श्रामक और गुजराती में इसे moraiyo, मराठी में इसे bhagar व वरी कहा जाता है और बंगाली में इसे श्यामा चावल भी कहा जाता है। और वैसे तो इसके और भी कई नाम हैं और इसके नाम की तरह इसके कई सारे गुण भी हैं। इसमें high fibre, protein, calcium and vitamin के साथ साथ सबसे बढ़िया ये इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है। तो ऐसी रेसिपी कोई क्यों ना बनाए। तो चलिए बनाते हैं। उससे पहले यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। शुरू करते हैं dhokla बनाना। Dhokla बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है mordhan, जिसे समा के चावल भी कहा जाता है और इसके बहुत सारे नाम हैं। और उसके बाद लिए मैंने थोड़े से साबूदाना। अब मैंने लिया यहाँ पे एक जार, उसमें डालेंगे हम mordhan और हमारे साबूदाना। इन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे। हमें इन्हें बिल्कुल फाइन नहीं पीसना है, इन्हें हमें थोड़ा सा दरदरा सा पीसना है, मतलब ज़्यादा दरदरा भी नहीं होना चाहिए। इस तरीके से हमें पीस लेना है। उसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दही। दही ऐड कर देंगे। आधा कटोरी दही का यूज़ मैंने यहाँ किया है। दही को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। दही के मिक्स हो जाने के बाद इसमें हम हल्का सा पानी मिला देंगे, जितना हमें इसे पेस्ट बनाने के लिए ज़रूरत लगे। एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए हमें इसका फाइन बैटर बनाकर तैयार करना है। Mordhan के पूरी, dhokla, बड़े, खिचड़ी, खीर और हलवा भी बनाया जा सकता है और ये भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इसकी और भी रेसिपी इसी बैटर से आप इडली भी बना सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसकी इडली बना लें। चलिए, इसे पेस्ट तैयार हो गया है। इसको हम 15 से 20 मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। 20 मिनट हो चुके हैं। देखिए, इस तरीके से हमारा जो बैटर है बिल्कुल बढ़िया से फूल कर तैयार हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और ऐसे फिर से मिक्स कर देंगे। इसमें हम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो चेक कर लेते हैं। देखिए, ऐसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक और बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा मतलब खाने वाला सोडा जो हम बेकिंग के लिए यूज़ करते हैं, मीठा सोडा भी इसे कहा जाता है। यहाँ पर आप, अ, मिर्च, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। अब हम एक बर्तन को ग्रीस कर लेते हैं जिसमें भी हमें जो है dhokla बनाना है। उसके बाद इस बैटर को बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे।
किस तरीके से मैंने पूरा डाल दिया है। अब हम इसे पकाने की प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन में स्टैंड रख दिया है, एक गिलास पानी डाल दिया है, पानी को गर्म कर लिया है। उसके बाद हमारा जो बैटर वाला बर्तन है उसे हम रख कर ढक देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद हम देखते हैं तो हमारा जो खमन है वो बिल्कुल बनकर तैयार है। मैंने चाकू से इसे चेक कर लिया है। देखिए, वाह, इसको बाहर निकाल लेती हूँ। उसको ठंडा होने के बाद हम इसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र कर लिया है। याद रखिएगा कि ठंडा होने के बाद ही आप इसे निकालिएगा, नहीं तो ये पूरी तरीके से बिखर जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। इसके पीसेस कट कर लिए हैं। आप जिस शेप में चाहें उस शेप में, उस साइज़ में पीस कट कर सकते हैं। मैं इसे खमन की शेप में स्क्वायर शेप काट कर रही हूँ। काट लिया है। अब हम इसका तड़का बना लेते हैं। तड़का बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कढ़ाई ली है, उसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे। घी को मेल्ट होने का वेट करेंगे। मेल्ट होने के बाद इसमें हम कड़ी लीव्स और हरी मिर्च का तड़का लगाएंगे। यहाँ पे मैंने राई डाली है। अगर आप फास्ट के लिए बना रहे हैं तो आप राई को स्किप कर सकते हैं, उसकी जगह पे आप जो है जीरे का यूज़ कीजिएगा। उसके बाद मैंने कड़ी पत्ते और हरी मिर्च को ऐड कर दिया है। ये थोड़ा से जो है उड़ जाते हैं तो आप एक प्लेट रख दीजिए, उन्हें पकने दीजिए। जब तक हरी मिर्च अच्छी तरीके से ना पक जाए आप इसमें कोई भी इंग्रेडिएंट्स अगला ऐड मत कीजिएगा। देखिए मेरी हरी मिर्च जो है थोड़ी सी अच्छी तरीके से पक गई है। एक से दो मिनट में ये पक जाती है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक और शक्कर। ठीक है, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। पानी का एक उबाल आने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। अब जो हम बघार है हमारे dhokla पे इस तरीके से फैला देंगे। इससे ये पूरा अच्छी तरीके से अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो बनकर तैयार है हमारे mordhan के dhokla. देखिए मैं एक पीस आपको बताती हूँ कि कितना सॉफ्ट बना है ये और कितना बढ़िया बना। तो बहुत ही soft and spongy and immunity boosting recipe हमारी आज की। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं लेकर आती रहती हूँ। एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि इससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए एंड बहुत सारा शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Stay safe, stay healthy and keep watching. Bye bye.